Hey everyone, welcome welcome back to this YouTube channel. This is Seemab here. Class twelfth you know session 2023-24 और इसमें स्पेशली सब्जेक्ट हम बात करेंगे Political Science, जिसके 25 most important you know most expected भी कह सकते हो आप, जो कि MCQs रहेगा। और ये हमारा Part-2 है, इससे पहले हमने Part-1 पे ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है और इनमें जितने भी सारे क्वेश्चंस होंगे सबके सब English में होना है, प्लीज़ ये बात भी याद रखेंगे, ठीक है। और इनके अलावा यही सारे क्वेश्चंस को हमने Hindi में ऑलरेडी बना करके प्लेलिस्ट बना के ऑलरेडी डाल रखी है। अगर आपने इन सारे क्वेश्चंस को Hindi में देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाकर के उन सारे क्वेश्चंस को आप रीड कर सकते हो, अच्छे से पढ़ सकते हो। तो चलिए देखते हैं इस सेशन में हमारे कौन-कौन से MCQs हैं। So, so here is the first MCQ. Who headed the interim government formed under the Cabinet Mission Plan? You know, अब बताया जा रहा है कि कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर में एक इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म करी गई थी जिसको हेड कर रहे थे। वो हेड कौन कर रहे थे? सरदार पटेल कर रहे थे, जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे, या अबुल कलाम आजाद कर रहे थे, या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कर रहे थे। So please keep in mind, option will be right here, B will be the right answer. Jawaharlal Nehru क्या कर रहे थे? कैबिनेट मिशन प्लान के अंडर में जो इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म करी गई थी उसको हेड कर रहे थे कौन? Jawaharlal Nehru. So please keep remember. Number second है यहाँ पे, number 2, who was the first home minister of independent India? You know independent India की बात कर रहे हैं, जो कि फर्स्ट होम मिनिस्टर कौन थे, जो कि फर्स्ट एचएम की बात कर रहे हैं हम, जो फर्स्ट एचएम कौन थे इंडिपेंडेंट इंडिया का? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, या फिर सरदार पटेल, या फिर B R Ambedkar. So please keep in mind Sardar Patel will be the right answer here, क्योंकि सरदार पटेल को ही पहला होम मिनिस्टर बनाया गया था इंडिपेंडेंट इंडिया का। और जहां तक हम पंडित जवाहरलाल नेहरू की बात करेंगे तो ये पीएम थे, यानी कि प्राइम मिनिस्टर बनाए गए थे। चलिए अगला सवाल है नंबर थर्ड में है, the states created in 1960s were, you know 1960 में, 1960 में कौन कौन से स्टेट को क्रिएट करी गई थी? महाराष्ट्र गुजरात को, उड़ीसा वेस्ट बंगाल को, पंजाब हरियाणा को, या राजस्थान या गुजरात को। सो प्लीज एक बात याद रखेंगे, ऑप्शन यहाँ पे तो हो जाएगा महाराष्ट्र और Gujarat, option A will be the right answer. Maharashtra and Gujarat बनाया गया था 1960 में, 1960s में। बट उससे पहले हम बोल देते हैं आपको एक बात कि 1953 में रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन बनाया गया था, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन बनाया गया था, क्योंकि यहाँ पे लैंग्वेज के बेस पे क्या करना था, स्टेट्स को डिवाइड करना था। फिर उसके बाद ये कमीशन आपने बनाने के बाद 1956 में रीऑर्गेनाइजेशन क्या बनाया था, एक्ट बनाया गया, कानून बनाया गया था 1956 में। अब इसके तहत क्या बनाया गया, 14 स्टेट्स, याद रखेंगे ये बात, 14 स्टेट्स और 6 यूटीज बनाई गई थी, ठीक है। कब? 1950s के you know reorganisation act के तहत। और इन सिक्सटी, 14 स्टेट्स में से क्या था, महाराष्ट्र और गुजरात दोनों को मिलाकर के बॉम्बे बनाया गया था। ये बात आप याद रखेंगे, बॉम्बे बना के आ गया था, जो कि बॉम्बे एक स्टेट था उस वक्त। फिर 1960 में आकर के बॉम्बे को दो टुकड़े करके एक महाराष्ट्र बनाया गया, दूसरा आपका गुजरात। एक्चुअली में महाराष्ट्र जो मराठी लैंग्वेज वाला इलाका था उसको महाराष्ट्र बनाया गया और गुजराती लैंग्वेज का जो एरिया था उसे गुजरात बनाया गया। सो ये बात याद रखेंगे, ये हुई कब, 1960 यानी 1960 में।
अगेन जब हम ओडिशा और वेस्ट बंगाल की बात करते हैं तो ओडिशा और वेस्ट बंगाल ये दो स्टेट जो कि इधर 14 स्टेट्स जो बनाए गए थे इनमें ही शामिल थे ये दोनों के दोनों स्टेट्स। अब उसके बाद जब हम बात करें पंजाब और हरियाणा, तो पंजाब और हरियाणा इन दोनों को मिलाकर के पंजाब नाम का स्टेट बनाया गया था। एक्चुअली में ये पंजाब इन्हीं 14 में क्या था आपका इंक्लूडेड था। फिर जाकर के 1966 में पंजाब को भी दो टुकड़े में क्या किया गया, डिवाइड किया गया। एक्चुअली जो पंजाबी भाषा वाला जो लैंग्वेज वाला जो रीजन था उसे पंजाब बनाया गया। फिर अगेन जो हिंदी लैंग्वेज वाला जो रीजन था उसको काट करके क्या बनाया गया, हरियाणा बनाया गया। और पंजाब और हरियाणा इस हिसाब से कब 1966 में आपका डिवाइड हुआ था। अब जहां तक बात है राजस्थान एंड गुजरात का, तो राजस्थान इन्हीं 14 स्टेट्स में से एक स्टेट था और गुजरात जो था दो बॉम्बे प्रांत में इंक्लूडेड था, जो 1960 में आकर के दो स्टेट यानी महाराष्ट्र और गुजरात बन के अलग हुआ था 1960 में। सो ये प्लीज सारे के सारे डिटेल्स आप अपने माइंड में रखेंगे क्योंकि एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है number 4, which of the following statements about partition is not correct. यहां पे बोला जा रहा है कुछ स्टेटमेंट्स है जो आपके पार्टीशन से रिलेटेड you know सही नहीं है वो बतानी है। Punjab and Bengal were two provinces divided on the basis of religion, यानी पंजाब और बंगाल ये दो प्रोविंसेस था जो कि डिवाइडेड था किसके बेस पे, रिलीजन के बेस पे, ये बिल्कुल सही है, ठीक है, तो ऑप्शन ए तो नहीं होना है। The partition of India was the result of two nation theory, you know कि इंडिया का जो पार्टीशन हुआ था वो एक्चुअल में टू नेशन थियोरी के रिजल्ट के अकॉर्डिंग हुई थी, तो ये भी सही है, तो इसलिए बी आंसर नहीं हो सकता। East Pakistan and West Pakistan were not adjacent, कह रहा है कि जो ईस्ट पाकिस्तान है, एक्चुअली ईस्ट पाकिस्तान को आज हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, ठीक है, बांग्लादेश के नाम से जानते हैं, जिसका फॉर्मेशन 1971 में हुआ था, ठीक है। और जो वेस्ट पाकिस्तान है ये ओरिजिनल पाकिस्तान है जो आज का पाकिस्तान के हिसाब से जानते हैं। तो कहा जा रहा है ये एडजेसेंट यानी एक दूसरे से सटे नहीं है, तो बिल्कुल नहीं है, तो ऑप्शन सी भी यहाँ पे ऑप्शन आंसर नहीं होना, तो बचा डी, तो इसलिए ऑप्शन डी होगा। बल्कि कह क्या रहा है, the plan for partition included a plan for the transfer of population across the border. देखो पार्टीशन के प्लान पे ये बिल्कुल भी इंक्लूड नहीं था कि पॉपुलेशन का क्या हो जाएगा, ट्रांसफर होगा किधर, border to border. So please ये बात याद रखेंगे, ऑप्शन डी यहाँ पे सही होगा क्योंकि ये प्लान बिल्कुल भी शामिल नहीं था किसमें, आपके पार्टीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए अगला सवाल देखते हैं नंबर फिफ्थ में, who was sorry where was Amrita Pritam the prominent poetess. You know Amrita Pritam की बात कर रहे हैं, वो कहाँ से बिलोंग करती है, जो कि प्रोमिनेंट काफी फेमस कवयित्री पोएटेस है, जो कहाँ से बिलोंग करती है, पंजाब से, you know Gujarat से, या राजस्थान से, या वेस्ट बंगाल से। Please keep remember option A will be the right answer. वो पंजाब से बिलोंग करती है, कहाँ से करती है, पंजाब से। कौन, अमृता प्रीतम। और जहां तक पंजाब की कैपिटल की बात है, so please keep in mind Chandigarh will be the capital of Punjab and Gujarat की जब हम बात करेंगे तो गांधीनगर होना है, गांधीनगर, गांधीनगर हमारा क्या हो जाएगा, गुजरात का कैपिटल। और राजस्थान का आपका जयपुर होना है, राजस्थान का कैपिटल जयपुर। और वेस्ट बंगाल की जहां तक बात है तो कोलकाता हो जाना है, Kolkata will be the capital of West Bengal. So please keep remember.
नंबर सिक्स में चलते हैं। What was the basis of the state reorganization of India in 1956? You know, 1956 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट बनाया गया था, ठीक है, कानून बनाई गई थी 1956 में, ठीक है। तो बट ये किसके बेस पे बनाया गया था, ये ऑप्शन देखना है, ये आंसर करना है आपने। क्या वो रिलीजन के बेस पे बनाया गया था ये एक्ट, या कास्ट के बेस पे बनाया गया, या ज्योग्राफिक रीजन के बेस पे, या लैंग्वेज के बेस पे? So please keep in mind option D will be the right answer, क्योंकि वो लैंग्वेज के बेस पे क्या किया गया था, 1956 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का फॉर्मेशन करी गई थी, वो पास किया गया था, एक्चुअली ये कानून पास करी गई थी, पारित करी गई थी। तो किसके बेस पे? लैंग्वेज के बेस पे। ओके, नेक्स्ट है नंबर सेवन में Mohammad Ali Jinnah address to the Constituent Assembly of Pakistan in Karachi. You know हम बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान, जिसको क्या किया था, एड्रेस किसने करी थी, मोहम्मद अली जिन्ना ने करी थी। कहां पे? कराची में करी थी। बट वो कब करी थी वो डेट बताना है और ईयर बताना है। ऑप्शन है ninth of August 1947, tenth of August 1947, eleventh of August 1947 या twelfth of August 1947। So please keep remember option C will be the right answer, क्योंकि वो 11 अगस्त 1947 को मोहम्मद अली जिन्ना ने कराची यानी कि पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को क्या किया था, एड्रेस किया था, उसको संबोधित किया था। So please keep remember eleventh of August 1947। Okay, next है number eight, what were the result of partition of India in 1947। कह रहा है कि 1947 में जो पार्टीशन हुआ, you know India का पार्टीशन होकर के दो नेशन बना आपका, एक तो आपका इंडिया बना, दूसरा आपका पाकिस्तान बना था। So please keep in mind Pakistan बना था, ठीक है। इन दोनों नेशन को बनने के पीछे का रीजन क्या था? रेफ्यूजी प्रॉब्लम था, माइग्रेशन ऑफ पॉपुलेशन प्रॉब्लम था, या माइनॉरिटी प्रॉब्लम थी, या ऑल। तो याद रखेंगे ऑप्शन ए भी प्रॉब्लम था, ऑप्शन बी भी प्रॉब्लम था, ऑप्शन सी भी प्रॉब्लम था। इस हिसाब से ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि रेफ्यूजी प्रॉब्लम था ही, उसके साथ साथ पॉपुलेशन का माइग्रेशन वाली प्रॉब्लम भी थी और माइनॉरिटी का प्रॉब्लम भी था। इस वजह से इंडिया का क्या हुआ, पार्टीशन हुआ 1947 में और दो राष्ट्र बन के बाहर निकले, दो नेशन बन के, जो कि एक इंडिया बना, दूसरा पाकिस्तान बना था। ओके, नंबर नाइन यहाँ पे होगा, when was Gujarat separated from Bombay. अभी कुछ देर पहले ये सवाल हमने डन करा कि गुजरात बॉम्बे से कब अलग हुआ, क्योंकि बॉम्बे एक आपका क्या था, स्टेट बनाया गया था 1956 के एक्ट के तहत, और 1960 में जाकर के, सो प्लीज इसका आंसर तो 1960 हो जाएगा, क्योंकि 1960 में ही गुजरात क्या हुआ था, बॉम्बे से अलग हुआ। तो याद रखेंगे 1960 में बॉम्बे को दो प्रांत यानी दो प्रोविंसेस में, दो स्टेट में बांटा गया। एक को बोलेंगे हम लोग महाराष्ट्र, एक को क्या बोलेंगे, महाराष्ट्र बोलेंगे, और दूसरे को अपन गुजरात बोलेंगे। और दोनों को क्या किया गया था, लैंग्वेज के बेस पे दो अलग-अलग जगह को बांटा गया था। महाराष्ट्र एक्चुअली में मराठी भाषा वाला क्षेत्र था और गुजरात एक्चुअली में गुजराती वाला इलाका था, गुजराती भाषा वाला इलाका था। तो इनका पार्टीशन कब हुआ था, 1960 में, 1960 में। तो इस हिसाब से गुजरात बॉम्बे से कब अलग हुआ, 1960 में। 1956 भी नहीं होना, 66 भी नहीं होना और 70 भी नहीं होना है। So please keep mind.
अगला है नंबर टेन में the cities that were divided into communal zones. You know क्या बात करी जा रही है, कम्युनल जोन्स की बात करी जा रही है, जैसे हिंदी में हम लोग सांप्रदायिक दंगे कहेंगे। During the partition violence war, you know उस शहर के नाम बताएं, सिटीज के नेम बताना है जो डिवाइड हुआ था एक्चुअली किसके बेस पे, कम्युनल जोन के हिसाब से क्या हो रहा था, पार्टीशन वायलेंस हो रही थी, जो क्या पार्टीशन के टाइम पे आप कह सकते हो जो कम्युनल जोन बन के बैठा था, यू नो सांप्रदायिक दंगे वाला इलाका के नाम से जाना जाता है इसको। क्या वो इलाका लाहौर था या अमृतसर था या कोलकाता था? अगला आई मीन ऑप्शन है कश्मीर, लखनऊ या लाहौर होगा, या मद्रास, हैदराबाद या मैसूर होगा, या दिल्ली, मुंबई या जबलपुर होना है। So please keep in mind option A will be the right answer, क्योंकि लाहौर भी एक कम्युनल जोन में आता है, अमृतसर भी एक कम्युनल जोन में आता है और कोलकाता भी कम्युनल जोन में आता है। इस ऑप्शन बी में आपका लखनऊ नहीं आता इसलिए सही नहीं होगा, यहाँ पे मद्रास और मैसूर नहीं होता इसलिए नहीं होगा, यहाँ पे दिल्ली, मुंबई और जबलपुर ये तीनों नहीं होगा इसलिए ऑप्शन सही नहीं होगा। सो ए ऑप्शन यहाँ पे सही होना है because Lahore definitely communal zone का हिस्सा था, अमृतसर कम्युनल जोन का हिस्सा था, कोलकाता कम्युनल जोन का हिस्सा था। कब? पार्टीशन के टाइम पे। सो प्लीज याद रखेंगे ये सारे के सारे शहर जिसको हमने टिक किया ए में, ये सब कम्युनल जोन का हिस्सा था। So please keep in mind. Number 11, which of the following leaders played an important role in the integration of princely states into India? अब बात करेंगे हम लोग जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया किस चीज में, इंटीग्रेट करने में, एक दूसरे को मिलाने में, किस चीजों को जो प्रिंसली स्टेट्स बने बैठे थे पहले से उसको इंडिया में एकजुट करने के लिए एक लीडर ने क्या किया, अपना बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। वो लीडर कौन सा था वो बताना है, जो प्रिंसली स्टेट्स को इंटीग्रेट करने में, यू नो उसको एकजुट करने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। वो कौन? डॉक्टर अंबेडकर थे या सरदार पटेल थे या जवाहरलाल नेहरू थे या Mahatma Gandhi. So please keep in mind option B यहाँ पे सही आंसर होगा। सरदार पटेल थे जो कि सारे के सारे प्रिंसली स्टेट्स को जो एक्चुअली में इंडिया में मिक्स नहीं करना चाहते थे उनको इंटीग्रेट करने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किए थे। कौन? Sardar Patel. So please keep in mind. Next है number 12, not included in communal area. फिर आगे अगेन कम्युनल जोन के बारे में, कम्युनल एरिया के बारे में चार ऑप्शन दिया गया है जो कम्युनल जोन से रिलेट नहीं करता है, इंक्लूड नहीं है उनमें। कोलकाता, अमृतसर, लाहौर या जम्मू कश्मीर। तो याद रखेंगे जम्मू कश्मीर कम्युनल एरिया में, कम्युनल जोन में नहीं आएगा। कोलकाता बिल्कुल कम्युनल जोन में आता है, अमृतसर भी आता है, लाहौर भी आता है, ठीक है, बट जम्मू कश्मीर नहीं होगा, इसीलिए ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर होना है। नेक्स्ट है number 13, name the leader of India's independence movement who was known as you know frontier Gandhi. Again ध्यान देंगे यहाँ पर फ्रंटियर गांधी के नाम से हम किस लीडर को जानते हैं जिन्होंने इंडिपेंडेंस मूवमेंट में काफी अपना रोल प्ले किया था, ठीक है, किस नाम से जानते हैं उसको? फ्रंटियर गांधी के नाम से। क्या उनको मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को जानते हैं फ्रंटियर के नाम से, फ्रंटियर गांधी के नाम से, या खान अब्दुल गफ्फार खान को, या सी राजगोपालाचारी को, या विनोबा भावे को? So please keep in mind option B will be the right answer, क्योंकि फ्रंटियर गांधी के नाम से हम खान अब्दुल गफ्फार खान को ही जानते हैं। खान अब्दुल गफ्फार खान को किस नाम से? फ्रंटियर गांधी के नाम से।
सो नेक्स्ट है नंबर 14 यहाँ पे, who gave the tryst with destiny speech. You know tryst with destiny speech किसने दिया था? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कह रहा है महात्मा गांधी, बी है आपका सरदार पटेल, सी है जवाहरलाल नेहरू और डी है doctor Ambedkar. So please keep in mind, अगर हम ट्रिस्ट विद डेस्टिनी स्पीच की बात करेंगे तो वो दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के जरिए। कब, किसके जरिए? पंडित जवाहरलाल नेहरू के जरिए। जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी उसी दिन शाम को एक you know constituent assembly को, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को क्या किया था जवाहरलाल नेहरू ने, क्या की थी, एड्रेस किया था। उसी वक्त एड्रेस करते समय ट्रिस्ट विद डेस्टिनी नाम का उन्होंने स्पीच दिया था, जो कि दिए थे कौन, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। स्पीच का नाम क्या है, हेडिंग क्या है, tryst with destiny. So please keep in mind. Number 15, what was the bigger obstacle in nation building at the time of India's independence? देखेंगे यहाँ पर इंडियाज इंडिपेंडेंस के टाइम पे नेशन को क्या करना, बिल्ड करना था, पूर्ण करना था, कंप्लीट करना था। तो उसके लिए सामने में कौन से बिगर ऑब्स्टेकल्स, you know बहुत सी बाधाएँ थी, वो जो बड़ी बड़ी जो बाधाओं की बात करेंगे वो कौन सी ऑब्स्टेकल थी, कौन सी बाधा थी जो कि इंडिया के इंडिपेंडेंस के टाइम पे उसको नेशन को बिल्ड करने में, बनाने में आपको ये अड़चन सामने में देखने को मिला था। क्या है, यूनाइट द नेशन या एस्टैब्लिशमेंट ऑफ डेमोक्रेसी या डेवलपमेंट एंड रेफ्यूजी प्रॉब्लम या फिर ऑल। तो याद रखेंगे सबसे बड़ी प्रॉब्लम था unite the nation, you know nation को यूनाइट करना था, जो कि प्रिंसली स्टेट्स, जो कि बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स क्या थे जो इंडिया में अपने आप को मिक्स नहीं करना चाहते थे, मिलाना नहीं चाहते थे, उनको यूनाइट करना सबसे बड़ी प्रॉब्लम था, जो कि हो गया आखिरकार बाद में। फिर उनके साथ साथ डेमोक्रेसी को भी इस्टेब्लिश करना था पूरी की पूरी कंट्री में प्रॉपर तरीके से डेमोक्रेसी को क्या करना था, एस्टैब्लिश करना था, ये भी बिगेस्ट प्रॉब्लम में आ जाता है, तो ये भी ऑप्शन हो जाएगा। डेवलपमेंट एंड रेफ्यूजी प्रॉब्लम, सही बात है कि डेवलप भी करना था क्योंकि अपने इंडिया के पास कोई भी चीज़ नहीं था, तो यहाँ बहुत सारे you know, a, employment वगैरह को भी देखना था और कंट्री को ऊपर भी लेके जाना था, डेवलप भी कराना था, तो ये भी बिगर प्रॉब्लम था। उनके साथ साथ रेफ्यूजी का भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम था। तो ये सारे के सारे प्रॉब्लम्स जो कि आपको इंडिया के इंडिपेंडेंस के टाइम पे देखने को मिला था। सो इस हिसाब से ऑप्शन डी यहाँ पे हो जाएगा जो कि ऑल पे जाएगा। सो नेक्स्ट है 16 में, what were the main reason for the partition of India. You know partition of India, partition हुआ, इंडिया और पाकिस्तान नाम का दो नेशन बना था, इंडिया और पाकिस्तान का क्या बना था, दो नेशन बना था पाकिस्तान इंडिया नाम से। कब बना था, 1947 में। बट यहाँ पे पॉइंट ये है कि पार्टीशन होने के पीछे का मेन रीजन क्या था, जिन्नाज हर्श एटीट्यूड या फिर कम्युनल राइट्स एंड डिसऑर्डर या फिर failure of the interim government या फिर ऑल। तो याद रखेंगे ऑप्शन डी होगा। एक्चुअली में जो मोहम्मद अली जिन्ना थे उनका एटीट्यूड काफ़ी हर्ष देखने को मिला था, उनका रवैया जो था काफ़ी सख्त था, ठीक है, इस वजह से एक तो रीज़न ये था ही। दूसरा कम्युनल राइट्स हो रहे थे, जगह जगह पे सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे, धर्म के नाम पे दंगे हो रहे थे, उनके साथ साथ पूरी की पूरी कंट्री में डिसऑर्डर फैला था, काफ़ी अव्यवस्था फैली हुई थी, डिसऑर्डर फैला था, ये भी रीज़न है। तीसरा कह रहा है कि जो इंडिया में इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई थी वो एक्चुअली में सक्सेस नहीं हो पाई थी, वो फेल हो गई थी, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों रीज़न प्रॉपर है जिनकी वजह से इंडिया का क्या हो गया, पार्टीशन हुआ। So option D will be the right answer. Okay, next है number 17, what was the two nation theory based on. You know two nation theory, ये किस चीज़ पे बेस्ड था? तो पहले मैं बता दूं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखते हैं, डिवीजन ऑफ स्टेट्स या डिवीजन ऑफ इंडिया या एक्सपेंशन ऑफ इंडिया या फिर ऑल। तो याद रखेंगे टू नेशन थियरी के जरिए ही हमारा इंडिया का क्या हुआ था, पार्टीशन हुआ था। So please keep in mind, two nation theory के जरिए ही इंडिया का पार्टीशन हुआ और दो कंट्री बन के बाहर निकला। कौन कौन? India and Pakistan, India and Pakistan. So please keep in mind. तो ये जो टू नेशन थियरी जाएगा वो एक्चुअली में डिवीजन ऑफ इंडिया पे जाएगा। किस पे जाएगा? डिवीजन ऑफ इंडिया, यानी ऑप्शन बी होगा। डिवीजन ऑफ स्टेट कतई नहीं होना है, एक्सपेंशन ऑफ इंडिया भी नहीं होना और ऑल भी नहीं होना है। So option B will be the right answer, क्योंकि इंडिया को ही डिवाइड करना था। किसके जरिए? टू नेशन थियरी के जरिए। So please keep in mind. Number 18 है, in which of the following princely states did Sardar Patel face major challenges to integration? You know, यहाँ पे कुछ प्रिंसली स्टेट्स के नेम दिए गए हैं जिनमें से सरदार पटेल को क्या करना था, इंटीग्रेट करने के लिए काफी मेजर चैलेंजेस को क्या करना पड़ा था, फेस करना पड़ा था। बताओ वो कौन-कौन से प्रिंसली स्टेट्स हैं। ऑप्शन ए कह रहे हैं हैदराबाद, मुरादाबाद या जूनागढ़, हैदराबाद, सिकंदराबाद या जम्मू कश्मीर, हैदराबाद, जूनागढ़ या जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, जूनागढ़ या अमृतसर। तो याद रखेंगे ऑप्शन सी होगा। अब बता रहा हूं मैं कैसे, देखो यहाँ पे हैदराबाद को भी मिलाने में, you know, integrate करने में काफ़ी, you know, बड़े प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा, जूनागढ़ को भी मिलाने में और जम्मू कश्मीर को भी मिलाने में। ये तीनों के तीनों ऐसे प्रिंसली स्टेट्स थे जो तीनों के तीनों इंडिया में इंटीग्रेट करना नहीं चाहते थे, मिलाना नहीं चाहते थे। अब देखो भाई, हैदराबाद को मिलाने के लिए एक्चुअली में पुलिस फोर्स का क्या करना पड़ा, अपन को यूज़ करना पड़ा। पुलिस फोर्स यूज़ करके हैदराबाद को इंडिया में क्या कराया गया, इंटीग्रेट किया गया, उसको मिलाया गया। जूनागढ़ में एक्चुअली रेफरेंडम के जरिए, रेफरेंडम के जरिए जिसको हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, जनमत संग्रह कहा जाता है, रेफरेंडम के जरिए क्या किया गया, उसको, आ, जूनागढ़ को इंडिया में मिक्स कराया गया। वहीं पे अगर हम बात करेंगे आम, आपके जम्मू कश्मीर का, तो जम्मू कश्मीर एक्चुअली में विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके, विलय पत्र यानी कि वो आपके लेटर में सिग्नेचर करके क्या किया था, आई मीन जम्मू कश्मीर को इंडिया में मिक्स करने की कोशिश करी। तो इन तीनों को तीन तरीके से मिलाया गया, लेकिन इसको मिलाने में काफ़ी बड़े-बड़े प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा था इंटीग्रेट करने के लिए, किनको, सरदार पटेल को। अब जहां तक हैदराबाद तो है, लेकिन यहाँ पे मुरादाबाद नहीं होना है, सेकेंड ऑप्शन में सिकंदराबाद नहीं होना है, और फोर्थ ऑप्शन में आपका यहाँ पर अमृतसर नहीं होना है, ठीक है। इस वजह से ये तीन ऑप्शन आपका यहाँ पे खत्म होगा, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा, हैदराबाद, जूनागढ़ और Jammu Kashmir. So please keep in mind. Next question है number 19, which of the following statements is incorrect. Again यहाँ पे देखोगे आप लोग incorrect regarding the princely states. Princely states के अकॉर्डिंग देखना है वो कौन सा स्टेटमेंट है जो सही नहीं है, वो चीजें देखेंगे। ऑप्शन ए है some of the princely states clearly wanted to be a part of Indian Union, definitely ये सही है। कुछ प्रिंसली स्टेट्स ऐसे थे जो आराम से इंडियन यूनियन में अपने आप को क्या करना चाहते थे, मिलाना चाहते थे, ये बात सही है। चलो Okay, the ruler of Junagadh had decided to become a part of independent India, but शुरुआत में तो नहीं चाहता था, बाद, बाद में फिर वहाँ के जो रूलर थे उन्होंने क्या करा, जूनागढ़ के आई मीन रूलर ने इंडिपेंडेंट इंडिया का पार्ट बनने के लिए उन्होंने डिसाइड कर लिया, तो ये भी सही है। तीसरा क्या है, the princely states occupied about one third of the territory of the British Empire, तो ये भी सही है कि ब्रिटिश एम्पायर का अगर बात करें प्रिंसली स्टेट्स तो वो वन थर्ड एरिया को कैप्चर करके बैठा था, ये भी सही है। बट लास्ट में देखेंगे ऑप्शन डी मेरे ख्याल से सही आंसर होगा। कह रहे द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि जी ओ आई जो थे आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थे, was ready to give autonomy some states, you know some areas. वो क्या चाहते थे कि वो कुछ एरियाज को ऑटोनॉमी देना चाहते थे, बट ये बिल्कुल भी गलत है क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट कभी नहीं चाहते थे किसी भी पर्टिकुलर एरिया को कोई भी ऑटोनॉमी देने के लिए। सो ऑप्शन डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट कभी भी किसी भी स्पेशल एरिया हो या फिर कोई भी एरिया हो उसको ऑटोनॉमी कभी भी देना नहीं चाहते थे। सो प्लीज़ याद रखेंगे option D will be the right answer. Okay, next है number 20, when was the reorganization of North, North East completed? You know, हम बात करें नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स का, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स का वहां की रीऑर्गेनाइजेशन कब कंप्लीट हुई? ऑप्शन है 1962 में, 1965 में, 1972 में या 1982 में। तो याद रखेंगे option C will be the right answer. 1972 में जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, वहीं पे आपको सेवन सिस्टर्स वाला स्टेट्स भी देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बता दूं नागालैंड वाला इलाका हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, सॉरी हाँ अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, असम हो जाएगा, मणिपुर हो जाएगा। ये जो स्टेट्स है एक्चुअली में ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, तो इनके रीऑर्गेनाइजेशन कब कंप्लीट हुई थी वो बताना है। So please keep in mind option C will be the right answer, 1972 में उसकी रीऑर्गेनाइजेशन कंप्लीट हुई थी। अगला है 21 में, what was the speech given by Jawaharlal Nehru on the eve of Independence Day called? You know Independence Day के ईव पे एक जवाहरलाल नेहरू ने एक स्पीच दी थी, काफ़ी फेमस स्पीच था, उसका नाम बताना है। ऑप्शन में बोला जा रहा है यहाँ पर tryst with destiny, wake of nation, wake off ने मेरे ख्याल से वेकअप होना चाहिए बट कोई नहीं, वेक ऑफ नेशन या ब्रेकिंग ऑफ डेस्टिनी या फिर NOTA none of the above. So please याद रखेंगे वो जवाहरलाल नेहरू के जरिए जो दिया गया था भाषण इंडिपेंडेंस डे के ईव पर मौके पर, तो वो ऑप्शन ए होगा जिसको हम लोग ट्रिस्ट विद डेस्टिनी कहते हैं, जो अभी हमने कुछ देर पहले भी इसको डील किया, tryst with destiny. So please keep in mind, given by Jawaharlal Nehru. So please keep in mind. Okay, next है number 22, when did Mahatma Gandhi die? You know Mahatma Gandhi कब मृत्यु हुई, महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई, when did Mahatma Gandhi die? Option है thirtieth of December 1948, thirtieth of January 1948, thirtieth of November 1949, thirtieth of January 1950। So please keep in mind option B will be the right answer. ठीक है, क्या होगा, थर्टीथ ऑफ जनवरी 1948, यानी कि 30 जनवरी, 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की मृत्यु हो गई, जिसको हम लोग हिंदी में अगर कहें तो इसी को हम लोग शहीद दिवस के रूप में भी क्या करते हैं, हर साल सेलिब्रेट करते हैं। So please keep in mind. तो उनकी मृत्यु कब हुई, थर्टीथ ऑफ जनवरी 1948 को। एक्चुअली अगर उसकी हम बॉर्न की बात करें कि उनकी पैदाइश कब हुई थी, वो भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। सेकेंड ऑफ अक्टूबर, सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1869 को उनकी पैदाइश हुई थी, याद रखेंगे ये बात, और मृत्यु हुई 30 जनवरी 1948 को। So please keep in mind. अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थर्ड में, what was the stand of the government of India on partition. You know government of India का स्टैंड क्या था पार्टीशन को लेकर के, विभाजन को लेकर के उसका क्या मत था वो बतानी है। India wanted to become a Hindu nation, बिल्कुल भी नहीं। India wanted to peace, you know India wanted peace, harmony and equality of religion, बिल्कुल सही बात है। मेरे ख्याल, मेरे ख्याल से ऑप्शन बी यहाँ पे सही होना चाहिए, क्योंकि इंडिया पीस चाहते थे, हार्मनी भी चाहते थे और इक्वालिटी भी चाहते थे हर एक रिलीजन के साथ। India had no clear strategy बिल्कुल भी नहीं होगा यहाँ पर, नोटा भी नहीं होना। सो प्लीज याद रखेंगे option B will be the right answer. क्या बोला जा रहा है, गवर्नमेंट इंडिया का स्टैंड मांग रहा है, किसको लेकर के, पार्टीशन को लेकर के। तो इंडिया का स्टैंड क्या था, wanted peace, harmony and equality of all religion, ठीक है। So please keep in mind. Twenty fourth है, on what basis for the state reorganisation, reorganised, you know state को रीऑर्गेनाइज करी गई थी, ठीक है, दोबारा से उसको पुनर्गठन किया गया किस बेस पे। So please keep in mind, on the basis of locality, on the basis of linguistic theory, on the basis of region, या फिर none of the above. So please keep in mind option B will be the right answer, because वो लिंग्विस्टिक थियरी के आधार पर, यू नो भाषाई आधार पर क्या किया गया था, स्टेट को रीऑर्गेनाइज किया गया था भाषाई आधार पर, लैंग्वेज के बेस पे। So please keep in mind, language के बेस पे, लिंग्विस्टिक थियरी के बेस पर स्टेट को रीऑर्गेनाइज करी गई थी। So please keep in mind. Next है जो कि लास्ट होगा इस सेशन का ये question number twenty fifth, which was the first state to be formed on linguistic basis after independence. Independence के साथ ही, सॉरी, इंडिपेंडेंस के बाद कह सकते हो आप, इंडिपेंडेंस के बाद, स्वतंत्रता के बाद वो पहली स्टेट कौन सी फॉर्म करी गई जो लिंग्विस्टिक बेस था ना, भाषा के आधार पर बनाया गया था। आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर पहला स्टेट कौन सा बनाया गया? गुजरात को बनाया गया, आंध्र प्रदेश को बनाया गया, असम को बनाया गया या राजस्थान को बनाया गया। So please keep in mind option B will be the right answer. Andhra Pradesh को बनाया गया था किस बेस पे? लैंग्वेज के बेस पे इंडिपेंडेंस के बाद, जो कि पहला स्टेट बना, जो का नाम क्या था? आंध्र प्रदेश, जिसका कैपिटल अभी अगर हम बात करें वो एक्चुअली में अभी अमरावती हो चुका है, ठीक है। गुजरात का अगर बात करें so this one is Gandhi Nagar हो जाएगा, यहाँ पर कैपिटल गांधीनगर होना है। असम का कैपिटल हो जाएगा आपका दिसपुर, दिसपुर एंड राजस्थान का कैपिटल हो जाना है आपका Jaipur. So please keep in mind, ये सब के सब आपके इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। So thank you, thank you so much for watching the entire video and hope कि आपको सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट लगा होगा। एंड लास्ट में एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया please do subscribe and press the bell icon and दूसरों को भी, दोस्तों को शेयर करो। That is all, thank you, thank you so much.